मुंबई और उटी में बंगला लगजरी होटलों के हैं मालिक ऐसी साही जिन्दगी जीते हैं मित्तुन चक्रवर्ती जी आपने जमाने के हीरो डिस्कोड आंसर मित्तुन चक्रवर्ती के बारे में हाज हम आपको ऐसे खुला से वताने वाले हैं जिनको सुनकर आप चौक जाएंगे कि एक इस्टार किस तरह की जिंदगी वह भी मित्तुन चक्रवर्ती और परदे पर आने से पहले उनके जिंदगी के कुछ ऐसे रहस जिनको सुनकर आप भी धंग रह जाएंगे क्य पर आप पसंद करते हैं यानि कि कारों को खरीदना और चलाना उनका सौक है यहीं नहीं बलकि आईए जानते हैं मित्तुन चक्रवर्ती के लाइव स्टायल से जुड़ी कुछ दिल्चस्प बात हैं बॉलिवुड के डिस्को डांसर मित्तुन चक्रवर्ती का जिस तरह से ब गौड़ फादर यानि खुद की दम पर बने थे स्टार मित्तुन चक्रवर्ती मित्तुन ने जिस तरह से महनत की हैं लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी महनत से एक अलग पहचान बनाई मित्तुन एक सफल एक्टर होने के साथ सफल बिजनसमैन भी हैं उनका मुंबई में और उंटी में बहुत बड़ा बंगला है और वे कई लगजरी होटलों के मालिक भी हैं इसके आलवां वो कार चलाना और खरीदना भी पसंद करते हैं जिस तरह से कहां कहां है उनकी प्रॉपर्टी इसकी भी चर्चा होना जरूरी है क्योंकि इतनी महनत के बाद इतने अच्छे पर लेबल पर पहुंचना उसके बाद क्या सोकी नोपन होता है क्या जिम्मेदारिया होती है और क्या क्या बनाने का सौक होता है और वही सब मिध्युन चक्रवर्टी ने कैसे पूरा किया चलिए हम आपको बता दे रहें मीडिया रिपोर्ट के रुजार अगर हम माने तो म सब्सक्रवर्टी के पास सिर्फ मूंबई में ही बंगला नहीं है बलकि उंटी में वहीं सांदार कोटी यहां मुंबई वाले घर में उनके 38 रुटतें है वहीं उटी बंगले में 76 कुटतें है इतना ही नहीं उटी में उनका एक होटल भी है जिसका नाम मोनार्क होटल से इस होटल में सारी सुखसुधाय मौजूद है इसके आलवा मित्तुन की काफी लक्षरिस प्रोपरिटी महसूर और मसिना गुडी में भी मौजूद है उनका मैसूर में भी एक होटल है जिसके अठारा विल फरनिश्ट ऐसी कांटेंट दो ऐसी सुट्स अपने एयर मल्टी कुजीन रेस्ट्रा में साथ साथ स्वीमिंग पूल पूल टेबल और ट्रेबल रिलेटेड सर्विसेज मौजूद है यानि कि सारी सुक होटलों में मिलती है जिस तरह से हमने पहले बताया था आपको मित्थुन को है कारों का सोग रिपोर्ट्स का नुसार अगर माने तो मित्थुन के पास एक 1975 मौडल मर्सडीस बेंच भी मौजूद है या एक रियल वील ड्राइब कार है जो अपने दोर में काफी सांदार हुआ करती थी इसके आलावा उनके पास फाक्स वेगन फोर्ड एडवेंजर और टोयोटो फार्चुनर जैसी गाडिया भी है इन सभी गाडियों की कीमत लाखों में हैं बदाने की मित्थुन के पास फाक्स वेगन 1975 मौडल की है यानि पुरानी गाडियों को भी अभी मित्थुन चक्रवर्टी सजा कर रखे हुएं लोग करते क्या हैं बड़ी पोश्ट पोजीशन बड़े पर पहुँचने बाद अपनी पुरानी चीजों को मिटाने की कोसिस करते हैं लेकिन मित्थुन चक्रवर्टी के पास 1975 मौडल जैसी कारे अभी भी मौजूद हैं तो यह था मित्थुन चक्रवर्टी का पूरा रहस कि उन्होंने एक छोटे से करियर से लेकर वह इतने बड़े करियर तक पहुँचे हैं इसमें जरूर मित्थुन चक्रवर्टी की महनत और इमानदारी है तो इसी बड़ी खमरों के साथ बने रहे हैं उन्हें सबहुत झाल